हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से जो है आप उस आंसर को करेक्ट करा सकते हैं जिसका जो आंसर है आंसर की में, यानी कि जो प्रोविजनल आंसर की बोर्ड द्वारा दी जाती है उसमें जो है आंसर ठीक करवा सकते हैं। तो ये जो है हमीरपुर बोर्ड के लिए ही रहेगा, तो वीडियो ध्यान से देखिए। जैसा जो आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास है, इसमें पूछा गया है विजयनगर की वित्तीय प्रणाली की प्रणाली का जो है विशिष्ट लक्षण क्या था। तो इस, इसका जो आंसर की में आंसर आया था ये ऑप्शन सी आया था, यानी कि बंदरगाहों से राजस्व। बट जो एक्चुअल आंसर है वो है भूमि कर। ये जो है पहले भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो उसी तरीके से आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 44 में, तो इसमें जो पूछा गया है कि wood is the main raw material for the manufacturing of, तो इसमें जो प्रोविजनल आंसर की में जो आंसर दिया गया है वो गन पाउडर दिया गया है, बट जो एक्चुअल आंसर इसका मेरे आइडिया से है वो बी यानी कि कागज है। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करेंगे तो ये क्वेश्चन नंबर 61 है और यहाँ लिखा गया है कि भारत ने पंचवर्षीय योजना अपनाई है। तो आंसर की में जो है इसका आंसर इंग्लैंड आया है, बट ये जो है भूतपूर्व सोवियत संघ से जो है इन्होंने अपनाई है, तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा, फॉर्मर यूएसएसआर एज पर मेरे आइडिया से। तो इसे जो है आप किस तरीके से जो है रेक्टिफाई करा सकते हैं, किस तरीके से जो है आपको लेटर लिखना पड़ेगा हमीरपुर बोर्ड को, क्योंकि जो है ईमेल से जो है इन्हें क्वेश्चनों को ठीक नहीं किया जाता है, तो आपको जो है ऑफलाइन ही अप्लाई करना होता है। तो जो है आप बाय पोस्ट जो है इस तरीके से लेटर लिख के जो है इसे रेक्टिफाई करा सकते हैं। देखेंगे आप फॉर्मेट में, तो यहाँ जो है to Himachal Pradesh staff selection commission और यहाँ पे हमीरपुर लिखेंगे और सब्जेक्ट में आप इस तरीके से जो है डाल सकते हैं। ये है ऑब्जेक्ट, यहाँ देखेंगे आप, यहाँ जो है objection against answer key of the written objective type examination, और यहाँ जो है आपने हाईलाइट करके जो है किस एग्जाम के लिए जो है आप इसे रेक्टिफाई कराना चाहते हैं। यहाँ मैं एग्जांपल के तौर पे जो है लास्ट जो प्रीवियस पेपर हुआ है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल या फिर जो है welfare cum assistant superintendent jail, और इसका जो पोस्ट कोड नौ सौ पंद्रह रहा था और ये हुआ था इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस को। इस तरीके से जो है आप फॉर्मेट तैयार कर सकते हैं। जो भी एग्जाम आपका जो है हुआ है और उसमें जो है आंसर की गलत दी गई है, इसी तरीके से जो आप इसमें डिटेल डालेंगे और जो है नेक्स्ट टेबल बनाएंगे, यहाँ सीरियल नंबर लिखेंगे और यहाँ नेक्स्ट ऑप्शन में जो लिखेंगे वो है ऑब्जेक्टेड क्वेश्चन नंबर और जो है क्वेश्चन बुकलेट सीरीज जो है आप जरूर से डालें। साथ में जो है आंसर डिस्प्ले किया गया है की में और जो है कैंडिडेट का आंसर है वो, और साथ में देनी होती है detail, detail and page number of proof attached in a support of objections. ठीक है, इस तरीके से जो है फॉर्मेट बनाएंगे। यहाँ देखिए मैंने आपको एक दो तीन तीन क्वेश्चन जो है एग्जाम्पल के तौर पे बताए हैं, question number eight, question number forty four और क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन। इसी तरीके से जो है आप यहाँ सीरीज डोनेट कर सकते हैं। यहाँ जो है सीरीज ए रह रही है और देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर वन के लिए जो है ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ डिस्प्ले किया गया था, बट मेरे आइडिया से जो है ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। उसी तरीके से क्वेश्चन 44 में जो है डी बताया गया है, बट ऑप्शन बी मेरे आइडिया से सही है। उसी तरीके से 61 में जो है डी बताया गया है, बट राइट आंसर जो है बी है। इसी तरीके से जो है आप प्रूफ लगा सकते हैं। यहाँ जो है मैंने प्रूफ लगाया है पेज नंबर वन डाल के, जो है कटिंग है, हिस्ट्री बुक है महेश कुमार बर्नवाल जी की तरफ से, और इसका जो है आपने यहाँ जो है अपना पोस्ट कोड लिखना है, क्वेश्चन बुकलेट सीरीज़ और अपना रोल नंबर यहाँ दर्शाना है और उसके बाद जो है आपको इस लेटर को पोस्ट करना है। पोस्ट करने का जो एड्रेस है वो आपको मैं बता देता हूँ। इस लेटर पे जो है सॉरी इस एड्रेस पे जो है आपको पोस्ट करना है to Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur, district Hamirpur और जो है हिमाचल प्रदेश और साथ में जो है पिन सत्रह सत्तर जीरो एक है। आप इसे जो है ऑर्डिनरी पोस्ट या फिर स्पीड पोस्ट दोनों से भेज सकते हैं। जनरली जो है पाँच या छः दिन का टाइम दिया जाता है इसे पोस्ट करने के लिए, तो आप जो है स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट का इस्तेमाल करते हुए इसे पोस्ट कर सकते हैं। तो प्रूफ जो है आंसर का इस तरीके से आप लगा सकते हैं। पहले जो है मैं एक क्वेश्चन बैंक का जो है कटिंग आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे जो आपने देखा होगा same to same question repeat हुआ था, विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या है, और ये जो क्वेश्चन है रिपीट हुआ था Bihar public service commission one nine nine four में। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर है भू राजस्व, इसमें जो है आंसर की दिया है क्वेश्चन बैंक में। और ये जो भू राजस्व है इसे जो है अठवर्ण कहा जाता था। ये जो अठवर्ण जो है भू राजस्व विभाग होता है, तो ये विजयनगर साम्राज्य से रिलेटेड है, तो इसका जो है ऑप्शन बी जो है राइट आंसर रहेगा। और बात करेंगे हम महेश कुमार बर्णवाल की बुक्स की, जिसकी कटिंग मैं लगा रहा हूं। तो आप देखेंगे कि यहाँ जो है विजयनगर और बहमनी साम्राज्य जो है उसके बारे में दिया गया है। और यहाँ जो है प्रशासन के बारे में बात करेंगे तो प्रशासन में आप देखेंगे कि यहाँ जो है बताया गया है कि भू राजस्व जो है इनका मेन जो था कलेक्टिंग सिस्टम था टैक्स का। तो ये जो है इसी तरीके से जो है आप एनसीईआरटी की कटिंग या फिर जहाँ भी आपको लगता है कि राइट आंसर दिया गया है वहाँ की कटिंग जो है इसे अटैच करके यहाँ जो है नीचे पेज नंबर वन डाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ जो है डोनेट करना होता है कि कौन सा पेज जो है आप अटैच कर रहे हैं। तो यहाँ जो पेज नंबर वन डालने के साथ जो है मार्कर से आप पेज नंबर वन डाल के इन सारी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को एक सिंगल एनवलप में डाल के इस एड्रेस पर पोस्ट कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो जरूर से वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो शेयर करें। Thank you and have a good day.